नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल श्याम एजुकेशन पर। विद्यार्थियों, हम आज हल करेंगे आपके कक्षा सात का विज्ञान विषय का पेपर। विद्यार्थियों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए, ये मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट हो, क्योंकि क्वेश्चन है विद्यार्थियों इन्हीं में से आने वाले हैं और हूबहू आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। उम्मीद करूँगा कि आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि एक भी क्वेश्चन है आपको पीछे न रहे। सारे के सारे क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के लायक है, ठीक है विद्यार्थियों। और अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आपका एक भी क्वेश्चन है वो गलत नहीं होगा और सारे एग्जाम में बिल्कुल आने की पूरी संभावना रहेगी। विद्यार्थियों, एक मैं बता दूं आपको कि मैं प्रत्येक सब्जेक्ट के प्रत्येक क्लासेस के दो दो या दो या तीन क्वेश्चन पेपर में प्रत्येक सब्जेक्ट के सॉल्यूशन करवाऊंगा आपके एग्जाम के लिए, प्रत्येक सब्जेक्ट के दो दो, ठीक है। तो आप उन्हीं में से क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो आपको, क्योंकि पिछली बार जो मैंने हल करवाए थे विद्यार्थियों क्वेश्चन आए आए थे और विद्यार्थियों को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ था एग्जाम के समय, ठीक है। तो इस बार भी आएंगे बिल्कुल विद्यार्थियों। आप पहले मैंने वीडियो डाल रखा है ऑलरेडी, वही सारे हमारे चैनल पर ऑलरेडी पड़े हैं, आप देखिएगा, ओके। और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं पूरा का पूरा सोल्यूशन करवाऊँगा। और चैनल पर नए हो तो विद्यार्थियों चैनल को आप ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना है ताकि सारे सब्जेक्ट के पेपर हैं वो आपको समय समय पर आपको उपलब्ध हो सके, ओके। देखिएगा सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो किस तरीके से आने वाला है, ऑब्जेक्टिव आएगी सारे के सारे पहले पहले जो क्वेश्चन है वो आपके। तो देखिए, वायुमंडल से जिस भाग द्वारा पादप में कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू लेते हैं वो कौन सा भाग है, ठीक है। तो देखिएगा जो पौधे हैं वो श्वसन किस द्वारा करते हैं, पत्तियों के द्वारा, ठीक है। तो मतलब ये कार्बन डाइऑक्साइड भी यही लेंगे, तो ऑप्शन दो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। एक कोशिकीय जीव है, इनमें से कौन सा है वो एक कोशिकीय है, गाय है, बकरी है, अमीबा है या खरगोश है। तो ये तो हर बार क्वेश्चन पूछा जाता हो, इस बार भी आएगा आपकी अमीबा, ठीक है। तीसरा है निम्नलिखित में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है। तो देखिएगा ऊँट से होती है बिल्कुल, बकरी से होती है, याक से होती है, लेकिन कुत्ते से कोई ऊन प्राप्त नहीं होती है। चौथा क्वेश्चन है निम्नलिखित में से ऊष्मा का कुचालक है। तो निम्न में से विद्यार्थियों कौन सा है पदार्थ है वो ऊष्मा का कुचालक है। तो एल्यूमिनियम चालक है, तांबा चालक है, चांदी भी चालक है, लेकिन जल है वह ऊष्मा का कुचालक है, ओके। तो ये आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे। उसके बाद देखिएगा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। घास खाने वाले, देखो घास खाने वाले जंतु कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं, तो ये कहलाते हैं आपके रूमिनेंट, क्या कहलाते हैं, रूमिनेंट विद्यार्थी, क्या कहलाते हैं, रूमिनेंट, ओके। उसके बाद रेशम और ऊन है, रेशम और ऊन है क्या है, तो ये विद्यार्थियों एक जांतव रेशे हैं, यानी जंतुओं से प्राप्त होते हैं रेशे, उसे जांतव रेशे कहते हैं। दही में अम्ल पाया जाता है, कौन सा अम्ल पाया जाता है विद्यार्थियों दही में, लैक्टिक अम्ल, जिसके कारण है दही जमता है, ध्यान रखना। उसके बाद नर और मादा युग्मक का संलयन कहलाता है, क्या कहलाता है, निषेचन। नर और मादा युग्मक का संलयन निषेचन कहलाता है विद्यार्थियों। बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है और सारे के सारे क्वेश्चन है आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। एक भी क्वेश्चन है जो एग्जाम ना आने के बिल्कुल संभावना है विद्यार्थियों परीक्षा में आने की, ओके। तो विद्यार्थियों चैनल पर नए तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लेना।
देखिएगा आगे जो क्वेश्चन है वो किस तरीके से होंगे। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता दूं विद्यार्थियों, जब प्रकाश की किरण, मान लो जब प्रकाश की किरण किसी चिकने पृष्ठ पर, ठीक है, गिरती है तथा किसी टकरा कर वापस उसी टकरा कर दूसरी दिशा में वो परिवर्तित हो जाती है। मान लो इधर से वो प्रकाश की किरण आई और ये चिकनी जो पृष्ठ है या भी दर्पण है या कोई भी वस्तु है जो चिकनी है, जहाँ से टकरा कर जो प्रकाश है किसी दिशा में मोड़ मुड़ जाता है, तो उसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। ठीक है, स्पष्ट परिभाषा बता दूं मैं कि जब प्रकाश की किरण चिकनी सतह पर गिरती है तथा दूसरी दिशा में मुड़ जाती है तो इसे ही प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। सातवां है निम्नलिखित अवयवों के प्रतीक चिन्ह बनाइए। देखो विद्युत बल्ब, विद्युत बल्ब की बात करें तो इसके जो अवयव हैं इस तरीके से बनेगा, इस तरीके से। ओके, ये जलता हुआ बल्ब है विद्युत बल्ब। उसके बाद विद्युत सेल, सेल की बात करेंगे विद्यार्थियों तो ये आपका हो जाएगा, आपके ये आपका सेल हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से प्लस माइनस प्लस माइनस इस तरीके से। और उसके बाद आप देखिएगा बैटरी, बैटरी में आपको यहाँ हो जाएगा और ये ऐसा हो इस तरीके से हो जाएगा, प्लस और माइनस, ठीक है, इस तरीके से। तो ये इसका प्रतीक चिन्ह था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना विद्यार्थियों, स्टार लगाना इसके लिए, क्योंकि तो ये तो हर बार ही आता है और इस बार भी आएगा। बिल्कुल ये सारे क्वेश्चन आएंगे, मैं इसलिए मोस्ट करवा रहा हूँ कि ये हर बार पूछा जाता है इसलिए, लेकिन क्वेश्चन है वो सारे आने वाले हैं। देखिएगा, देखो कोई वाहन साठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 120 किलोमीटर दूरी तय करती है, तो बताइए कि उस वाहन के द्वारा दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। तो हमारे पास दूरी कितनी है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, कितनी विद्यार्थियों, साठ किलोमीटर प्रति घंटा। और हमारे ये चाल है विद्यार्थियों, क्या है ये हमारे पास चाल है। दूरी कितनी है, दूरी है 120 किलोमीटर। हमें ज्ञात क्या करना है, तो ज्ञात करना है विद्यार्थियों समय ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें कौन सा सूत्र लगेगा, दूरी वाला, यानी चाल वाला सूत्र है वो लगेगा। चाल का सूत्र आप सभी को याद होगा, इस चाल बराबर दूरी बटा समय हो जाएगा, यानी स्पीड एस डिस्टेंस डी बटा टी टाइम समय, ओके टी एंड एस बराबर डी बटा टी लगेगा। तो यहाँ देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको करवा रहा हूँ। तो हमारे पास चाल कितनी है, साठ किलोमीटर, ठीक है, बराबर दूरी कितनी है, 120 किलोमीटर, और समय हमें क्या ज्ञात करना, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा। उसके बाद देखिए आगे हम प्रोसेसिंग करेंगे। तो विद्यार्थियों ये जो आपका टी समय ज्ञात करना, समय को इधर साइड ले लेंगे और साठ इधर पक्षांतर हो, सात गुणा में तो साठ भाग में हो जाएगा, ठीक है। तो आगे का जो प्रोसेसिंग है विद्यार्थियों, यहाँ टी बराबर आपके एक सौ बीस बटा साठ हो जाएगा, क्योंकि हम इधर पक्षांतर करेंगे, करना पड़ेगा क्योंकि हमें तो समय ज्ञात करना है। तो आगे देखो 120 में 60 का भाग देने पर हमें कितना प्राप्त होता है, दो प्राप्त होता है। दो, दो क्या है, देखो यहाँ जो हमारे जो आपका दूरी दे रखी है किसमें है, किलोमीटर में, और समय कितना दे रखा है, घंटे में। तो चाल का मात्रक हमेशा मूल मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है, जबकि यहाँ किलोमीटर प्रति घंटे में दे रखा है। तो यहाँ आपको समय, ठीक है, और समय को हम किसमें मापते हैं, सेकंड में। तो ये हमारे पास कितना सेकंड में मापते हैं विद्यार्थियों, लेकिन यहाँ समय किसमें दे रखा है, घंटे में। तो ये कितना आ जाएगा समय, दो घंटा आ जाएगा। ओके, तो इसी तरीके से ये क्वेश्चन हल करना है। ये कम से कम चार से पाँच नंबर का क्वेश्चन आपके आएगा। उसके बाद उसके बाद विद्यार्थियों अगला है पुष्प का नामांकित चित्र बनाना है, पुष्प का आपको नामांकित चित्र बना लेना। उसके बाद हृदय के दो कार्य बताने। देखो हृदय के कौन से कार्य हैं, सबसे पहला हृदय के कार्य, पहला कार्य है आप देखिएगा शरीर के सभी भागों में रक्त पहुंचाना, शरीर के सभी भागों में रक्त पहुंचाना। दूसरा है अशुद्ध रक्त को एकत्रित करना, अशुद्ध रक्त को एकत्रित करना, ओके, अशुद्ध रक्त को एकत्रित करना और रक्त को शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाना, ये किसका कार्य है, हृदय का। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाल किसे कहते हैं और इसका मूल मात्रक को सूत्र बताइए। चाल, मैंने आपको चाल का सूत्र पहले बता दिया। चाल देखो एकांक समय में तय की गई दूरी को चाल कहते हैं। एक बार सुनना विद्यार्थियों, एकांक समय में तय की गई दूरी को चाल कहते हैं। इसका सूत्र, इसका सूत्र तो मैंने बता दिया है, एस बराबर डी बटा टी हो जाएगा, और इसका मूल मात्रक है मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, ये आप याद कर लीजिएगा। उसके बाद मृण्मयी मृदा और बलुई मृदा में अंतर बताइए। देखो मृण्मयी मृदा जिसमें कण है वो ज़्यादा छोटे होते हैं और बलुई मृदा में कण है वो बड़े होते हैं, ठीक है। मृण्मयी मृदा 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 होती है वो जल अवशोषण कम करती है और बलुई मृदा का जल अवशोषण बहुत ज़्यादा हो जाता है, जल्दी होता है। उदासीन विलयन किसे कहते हैं, यानी उदासीन विलयन से आप क्या समझते हो? तो ऐसा विलयन विद्यार्थियों, ऐसा विलयन जो लाल लाल व नीले लिटमस में होता है, नीला लिटमस पत्र को उसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं करते थे, मतलब ऐसे विलयन जो लिटमस पत्र के रंग में परिवर्तित यानी परिवर्तन नहीं करते हैं, ठीक है, यानी ऐसे विलयन जो लिटमस पत्र के रंग में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं उसे उदासीन विलयन कहते हैं। विद्युत धारा के तापीय प्रभाव और चुंबकीय प्रभाव, तापीय प्रभाव विद्यार्थियों, तापीय प्रभाव और चुंबकीय प्रभाव में अंतर बताइए। देखिए तापीय प्रभाव यानी जब विद्युत धारा किसी तार में से प्रवाहित की जाती है तो तार वो तप्त हो जाता है, यानी गर्म हो जाता है, तो इसे ही विद्युत धारा का तापीय प्रभाव कहते हैं। और चुंबकीय प्रभाव, जब किसी तार में से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो वो तार एक चुंबक की भांति व्यवहार करता है, तो इसे ही विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या होगा यदि रक्त में प्लेटलेट्स नहीं होंगे? अगर रक्त में प्लेटलेट्स नहीं होंगे तो रक्त का है वो थक्का नहीं जमेगा। इस तरीके से जब हमारे शरीर पे चोट लगती है ना तो कुछ उसकी तुरंत कुछ समय बाद वहाँ एक रक्त जम जाता है उस चोट के ऊपर, जिससे हमारे शरीर का जो बाकी रक्त है वो बाहर नहीं निकलेगा, उसका रक्त बहे नहीं, इसी वजह से रक्त का थक्का बनता है प्लेटलेट्स के कारण। और अगर प्लेटलेट्स ही नहीं होंगे तो रक्त का थक्का ये नहीं बनेगा और जिसके कारण हमारे शरीर से अनावश्यक रक्त है वो शरीर से बाहर निकलेगा, जिससे खून की कमी होती है, जिससे व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वपोषी और विषमपोषी के उदाहरण सहित अंतर बताइए। देखो स्वपोषी जो अपना भोजन सभी बनाते हैं, विषमपोषी जो अपना भोजन दूस-, दूसरों पर निर्भर रहते हैं, भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं। ओके, समझाइए कि लोहे में जंग कैसे लगती है। विद्यार्थियों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है कि लोहे में जंग कैसे लगती है। विद्यार्थियों जब लोहा जल और वायु के संपर्क में आता है, ठीक है, तो क्या लगती है? जंग लगती है। देखो एफ ई यानी फेरिक, जब लोहा, लोहा जल और वायु के संपर्क में आता है तो विद्यार्थियों जंग लगती है, ध्यान रखना। तो ये सूत्र भी लिखना है और परिभाषा भी लिखनी है, ठीक है। ये सूत्र लिखना F E plus H two O plus O two, जो इसका रिएक्शन होगा, उसके बाद F E, F E two O three यानी क्या बनेगा आपके फेरिक ऑक्साइड बनेगा, जिसे जंग कहते हैं, ठीक है। ये जंग का सूत्र है। तो विद्यार्थियों इस सूत्र भी लिखना है और परिभाषा भी लिखनी है। परागण किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार का होता है, प्रत्येक की परिभाषा लिखिए। देखो परागण बता दो मैं आपको, जब परागकणों का परागकोश से स्थानांतरण होता है उसे ही परागण कहते हैं। परागकणों का वर्तिका के परागकणों का विद्यार्थियों परागकोश से वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण क्या कहलाता है, परागण कहलाता है। ये दो प्रकार का होता है। देखो एक तो स्वपरागण, क्या होता है स्वपरागण, और दूसरा होता है पर परागण, ठीक है। ये दो प्रकार का होता है। स्वपरागण मतलब किसी पराग कोश से परागकणों का स्थानांतरण उसी पुष्प के, खुद वही पुष्प यानी जहाँ से वो परागकोश में परागकण होते हैं उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर अगर स्थानांतरण होता है तो उसे स्वपरागण कहते हैं। और अगर किसी परागकणों का परागकोश से किसी अन्य पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरण होता है तो उसे परपरागण कहते हैं। ओके, तो ये था आपकी कक्षा सात का सामा विज्ञान विषय का जो पेपर है। मैंने सारा का सारा सॉल्यूशन करवा दिया है, एक भी क्वेश्चन है और आपके एग्जाम से बाहर नहीं जाएगा विद्यार्थियों। उम्मीद करूंगा कि आपने वीडियो को लास्ट तक देखा होगा और चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करके ही जाना है। ओके, तो मिलते हैं अगले एक नेक्स्ट वीडियो में, अब तब तक आप बने रहिए।